जब आप किताब पूरी कर लेते हैं तो उसकी सॉफ्ट कॉपी या उसका एक कॉपी उस शख्स को भी दिखाते हैं और क्या वो उनमें से पोर्शंस एडिट होते हैं, ये मैं ज़ाती तौर पर जानना चाहती
आ, मुझे लगता है कि हर व्यक्ति जो ईमानदार है आ, और ख़ास करके अगर बायोग्राफी पे काम कर रहा है या Interview की किताब पे काम कर रहा है तो उसे अपने सब्जेक्ट या जो भी प्रोटैगनिस्ट है, जो भी कलाकार है या बड़े लोग हैं, उनको दिखाना चाहिए, उनसे बात करनी चाहिए और उनसे एक ऑथेंटिकेशन लेटर लेना चाहिए। आप कुछ भी लिख सकते हैं, कोई कुछ भी किसी पे लिख सकता है। अगर आप कह रहे हैं कि ये आधिकारिक जीवनी है, अगर आप ये कह रहे हैं कि ये फ्रॉम the horses mouth मामला है, तो फिर वो कैसे क्लियर होगा? लता जी पे मेरे से पहले पाँच सात किताबें थी हिंदी में, मराठी और और भाषाओं का जोड़ दें तो गिनती नहीं कर सकते, बहुत अच्छी किताबें थी। नसरीन मुन्नी कबीर का डिटेलिंग थी, हरीश भिमानी का काम था, लेकिन मुझे लगा कि मुझे जो चीज़ें चाहिए थी उनमें नहीं मिलती थी, तो मैंने लता जी से कहा कि आप लेटर लिखिए कि मैं मेरे पे इसने इतने साल काम किया और ये किताब है। गुलजार साहब की किताब भी, उनकी जो आधिकारिक जीवनी अब आ रही है, उसमें बाकायदा उन्होंने लगा है कि मैंने चौदह बरस तक यतीन्द्र को अपने जीवन के सारे पन्ने सौंपे। तो एक तो ये बात कि आप उसको एंडोर्स करें उसी के हवाले से कि ये सही है, सनद रहे। दूसरा, एडिट करना, आ, कुछ भी हटाना रखना, उसकी सहमति से भी होना चाहिए लेखक की, लेकिन स्वायत्तता बरकरार रहे, कोई ऐसी चीज़ ना कटे जो हटाने से उनका एक एकांगी पक्ष उभरे। और सबसे बड़ी बात, जो लोग बेईमानी करते हैं, दूसरों की बात अपने नाम से कह देते हैं, तो अगर आपको लगता है, मेरे सामने बैठे हुए त्रिपुरारी जी, गीता जी, अगर गीता श्री जी की कोई बात मुझे इंपॉर्टेंट लगती है तो मुझे कोट करना चाहिए कि फला Interview में गीता श्री ने गुलजार के बारे में ये कहा है और मैं इससे सहमत हूँ या मैं इससे असहमत हूँ। मेरी किताब में बिब्लियोग्राफी का, thanks giving का एक पूरा चैप्टर रहता है, क्योंकि मुझे अगर किसी ने किसी के बारे में एक भी प्रामाणिक दस्तावेज उपलब्ध कराया है वो उसी के नाम से एक्नॉलेज होगा, क्योंकि मुझे लगता है कि ये आपके लेखक की गरिमा को भी मजबूत करता है और आपको आश्वस्त करता है कि मैंने जो लिखा है उसमें कोई भर्ती का या चोरी का माल नहीं है। तो करना चाहिए, एडिट करना चाहिए। और एक मैं थोड़ा पुरातन पंथी आदमी हूँ, मुझे लगता है कि सारी बात करने के बाद अगर किसी कलाकार ने कहा कि मैंने नाराज़गी में फलां के लिए कह दिया था, ये जाएगा पब्लिक डोमेन में तो गड़बड़ है, या मेरी इमेज पे बट्टा लगेगा, या मैं उस समय ऐसे था ऐसी थी, जाने दीजिए, तो मैं उसको हटा देता हूँ। क्योंकि ये मैंने बिस्मिल्लाह खान साहब की जीवनी में किया था कि बिस्मिल्लाह खां किन्हीं कलाकारों से बहुत नाराज़ थे और खूब अंट शंट गाली वाली दिया, तो मैंने अंट शंट गाली वाली में ही लिख के दिखाया, तो कहे बरखुरदार ये क्या कर रहे हो, तो मैंने कहा तो आप ही ने बोला है तो वही लिखा है। तो बोले कि नहीं वो ऊपर चला गया है वो, और मैं जाऊंगा तो वहाँ मारपीट होगी, तो यहीं, यहाँ, यहीं पे इसको मट्टी दो, मट्टी में डालो इसको। तो मैंने कहा आप ऐसा क्यों कह रहे हैं? बोले मैंने एक रॉ में कह दिया कि कभी मुझे नाराज़गी थी, अब मेरे मन में कोई बात नहीं है। फिर वो कॉल लेने लगे बाबा विश्वनाथ की, और फिर बड़े कलाकार थे, तो मैंने वो नहीं लिखा। तो एक बड़े फेस्टिवल में मुझे टोका गया कि आपने सत्य को छुपा दिया। मैंने कहा कि Bismillah Khan ने कहा कि वो मर के गए तो मेरी पिटाई होगी, अब Bismillah Khan भी चले गए हैं, मैं स्थायी रूप से तो इस धरती पर रहने वाला नहीं हूँ, मैं भी मर के जाऊँगा, तो दोनों लोग मिलके मुझे पीटें, ये मुझे बर्दाश्त नहीं है। तो मैंने फिर वो नहीं लिखा।